नमस्कार दोस्तों, तो आज से हम लोग शुरू करेंगे World Map के अंतर्गत नॉर्थ अमेरिका अर्थात उत्तरी अमेरिका के बारे में। इसका समग्र अध्ययन होगा। पार्ट वन आपके सामने है। क्लास वन में हम लोगों ने ऑलरेडी देखा हुआ था कि किस प्रकार से आप लोगों को मैप का मैं स्टडी कराऊंगा, कैसे यहाँ पे सेगमेंट अर्थात यहाँ पे टुकड़ों टुकड़ों पे अगर आप लोग प्रोवाइड कराया जाए तो लंबे समय तक ये जो माइंड मैपिंग है आप इतनी आसानी से भूलेंगे नहीं और ख़ासकर अपने एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए आप आसानी से इसे तैयारी यहाँ पे कर पाएंगे। लेकिन समस्या क्या है, देखिए अगर कोई भी स्वादिष्ट भोजन हो, अगर उसको बहुत अधिक मर्ज करके एक साथ पूरा का पूरा उसे खिचड़ी बना के दे दिया जाए तो फिर समस्या आएगा, देखने में ही सुंदर नहीं लगेगा। ठीक उसी प्रकार से जो मैप है, चाहे वो World Map है, World Map के अंतर्गत जो भी पॉलिटिकल मैप है, फिजिकल मैप है, किसी भी एक कॉन्टिनेंटल के अंतर्गत जब एक साथ आप देखने बैठते हैं तो दिमाग ख़राब हो जाता है कि भाई ये क्या चीज़ है, इन सारी चीज़ों को आदमी कैसे यहाँ पे इसको मेमोराइज किया जाएगा। तो उसी में समस्याएं आती हैं। अगर आप एक ही साथ चीज़ों को स्टडी करने में बैठेंगे तो हमेशा ही वो चीज़ें यहाँ पे छूट जाएगी या कभी कवर नहीं कर पाएंगे आपके मस्तिष्क में। ठीक है, एक जगह कितने ही सारे यहाँ पे जगह, कितने सारे जियोग्राफिकल लोकेशन आपके मस्तिष्क में जब आएंगे तो आप एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन को गलत करके आएंगे। इससे बचने का एक ही उपाय है कि जितना हो सके, मैंने बताया था थीम बेसिस पे स्टडी करना, थीम के अंतर्गत किसी पार्टिकुलर एरिया को शामिल करना, तब जाके आप मैप और बेहतरीन तरीके से आप सीख पाएंगे, कर पाएंगे। और इसी को ध्यान में रखते हुए देखिए मैंने यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका का जितना यहाँ पे सेगमेंट बन पा रहा है, जिसे सामान्य परिचय, भौतिक लक्षण, पर्वत, पठार, मरुस्थल, ठीक है, इसके अलावा अपवाह तंत्र में जितनी भी नदियाँ होगी, जितने भी यहाँ पे लेक हैं, नहर क्या है, जल संधि, खाड़ी, सागर, द्वीप, जितना भी स्ट्रेट है, बे है, सी है, आइसलैंड है, इसके अलावा यहाँ की जलवायु क्या होगी, मिट्टी, प्राकृतिक वनस्पति, कृषि क्या होगा, मछली संसाधन, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, जनसंख्या, परिवहन और जो भी महत्वपूर्ण उद्देश्य है नॉर्थ अमेरिका के अंतर्गत, सारे ही चीज़ों को जब आप बारी बारी से जब इसे आप कवर कर लेंगे, उसके बाद से यकीन मानिए कि आपको फिर से दोबारा दोबारा परेशान नहीं करना करेगा। इसीलिए देखिए मैप को आप जब भी शुरुआती समय में पढ़िए तो कोशिश कीजिए कि मैं जितना यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ आप उसको नोट डाउन करते चले। मैप जैसे भी हो टेढ़ा मेढ़ा आप उसे बनाते चलिए। और जो भी एक मैप का जो बुक मैंने सजेस्ट किया था, चाहे वो स्कूल हो या फिर स्टूडेंट का जो मैप का जो बुक आता है आपको मार्केट में मिल जाएगा, उसको आप रेफरेंस के तौर पे यहाँ पे यूज कीजिए तो आप आसानी से यहाँ पे समझ पाएंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग जर्नी है। देखिए पूरा पूरा जो World Map, बिल्कुल आपको लगेगा कि हम वहीं पे घूम रहे हैं, तो आपको एज्यूम करना पड़ेगा।
और खुद से पेन चलाना पड़ेगा, तब जाके माइंड मैपिंग उतना ही अच्छे तरीके से आप कर पाएंगे। क्योंकि मैथ और मैप दो ऐसे चीज़ें हैं जो देखने से नहीं बल्कि करने से समझ में आता है। और एक बार आप कर लेंगे, यकीन मानिए बहुत लंबे समय तक इसे आप याद रखेंगे। हो सकता है कि अगर रिवीजन करते रहे आप तो आपको आजीवन इतनी आसानी से भूलने वाला नहीं है। तो चलिए सबसे पहले नंबर वन जो सेगमेंट हम लोग बात करते हैं सामान्य परिचय की। तो ये है यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका का पूरा का पूरा एक जो महाद्वीप है, इसी की हम लोग सामान्य परिचय यहाँ पे करते हैं। तो देखिए इस अमेरिका को यहाँ पे नई दुनिया बोला गया। कैसी दुनिया? नई दुनिया। अब इसकी लंबी चौड़ी कहानी है, क्योंकि इसकी जो खोज हुई थी आपको पता है, यूरोपीय वासी, उसमें एक व्यक्ति का नाम है जिसका, ठीक है, आ, नाम है क्रिस्टोफर कोलंबस। चौदह सौ बानवे में, कब? चौदह सौ बानवे ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा अमेरिका की यहाँ पे खोज की गई थी। और उसी समय से अब ये क्या बन गया, तो पहले ऑलरेडी जो यूरोप था, अफ्रीका था, एशिया था, जो पुरानी दुनिया था, अब उन उन पुरानी दुनियाओं के लिए अमेरिका क्या बन गया, एक नई दुनिया बन गया। क्योंकि इतने बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि नई दुनिया क्या है, तो अमेरिका। अब अमेरिका में उत्तरी अमेरिका भी शामिल है और दक्षिणी भी अमेरिका भी शामिल है। आज हम लोग जिसका स्टडी करने जा रहे हैं वो है यहाँ पे किसका, उत्तरी अमेरिका। ध्यान रखिएगा किसका है, उत्तरी अमेरिका। लेकिन इस महाद्वीप पर आपको जान के अतिशयोक्ति होगा कि सर्वप्रथम एक पुर्तगाली नावक, एक पुर्तगाली जो नाविक था जिसका नाम था अमेरिगो, क्या नाम था, अमेरिगो वेस्पुक्की भी इसको बोला गया। ये कोलंबस से पहले आया हुआ था, लेकिन इसका नाम हमें, ठीक है, जनरली आपको इतिहास में लगभग लगभग इसका लुप्त हो गया है। इसीलिए देखिए इस अमेरिगो से ही इन सारे ही कंटिनेंटल का जो नाम क्या पड़ा, अमेरिका पड़ा, अमेरिका पड़ा। और ये जो कोलंबस यात्री था, जो यूरोपीय यात्री था, स्पेन का जो यात्री था, इसको लैटिन भाषा आता था, तो ये आएगा इधर वेस्ट इंडीज़ के क्षेत्रों में आएगा यहाँ पे, और इन सारे क्षेत्रों पे, ठीक है, आएगा तो उसको लगेगा कि मैंने हमने इंडिया की खोज कर दी। तो इन क्षेत्रों में रहने वाले जितने लोगों को क्या बोल देता है, वो बोलता है कि ये लोग रेड इंडियंस हैं। कैसे हैं? रेड इंडियंस हैं। और यहाँ पे जो भी कॉलोनी बसाई जाती है, जो भी उपनिवेश वहाँ पे बसता है, उनको बोला जाता है लैटिन अमेरिका। क्या बोला जाता है? लैटिन अमेरिका। तो मेक्सिको के नीचे जो भी ये देश हैं, South Africa, sorry South America के भी कुछ देश हैं जो कि इस लैटिन अमेरिका में शामिल है। तो ये रहा कुछ बेसिक बातें। अब आइए कुछ हम लोग बात करते हैं यहाँ पे जियोग्राफिकल लोकेशन की। ये है, आप देख पा रहे हैं, इसको बोलते हैं हम लोग इक्वेटर बोलते हैं। जीरो डिग्री पे यहाँ पे होता है, ठीक है, जीरो डिग्री इक्वेटर है, भूमध्य रेखा भी इसे बोला जाता है। अब अमेरिका की यहाँ पे जियोग्राफिकल लोकेशन की बात की जाए, खासकर उत्तरी अमेरिका की, तो उत्तरी अमेरिका जो महाद्वीप है सात डिग्री से पचासी डिग्री कहाँ पे है, उत्तरी अक्षांश में यहाँ पे मौजूद है। तो ये जो देखिए यही हो जाता है लगभग लगभग, ठीक है, दस डिग्री के आसपास, और दस डिग्री से नीचे कितना आएगा, सात डिग्री। और कितना पे आएगा यहाँ पे, तो उत्तरी अक्षांश में आएगा। कहाँ पे, उत्तरी अक्षांश। तो जीरो डिग्री के ऊपर जितना भी है इसको बोलते हैं हम लोग नॉर्थ हेमिस्फेयर, उत्तरी गोलार्ध भी बोलते हैं, और नीचे बोलते हैं हम लोग साउथर्न हेमिस्फेयर, अर्थात दक्षिणी गोलार्ध भी बोलते हैं। तो अमेरिका का पूरा जो क्षेत्र है किसमें है, उत्तरी गोलार्ध में है। कितना से कितना अक्षांश के बीच, तो जो भी वर्टिकल लाइन खींचा जाता है ना, अगर आपको थोड़ा बहुत भी आइडिया नहीं है अक्षांश रेखा क्या होता है, देशांतर रेखा क्या होती है, तो बिल्कुल समझिए। हॉरिजॉन्टल लाइन जितना है सब ठीक है, इक्वेटर के जो भी पैरेलल खींचा जा रहा है इसके समानांतर सब यहाँ पे क्या है, अक्षांश लाइन है। और बीच में यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक लाइन जिसको मेडिटेरेनियन यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है, मेरी सॉरी यहाँ पे मेरिडियन इसको बोला जाता है। इसको वर्टिकल खींचा जाता है और इसके समानांतर जितना भी खींचा जाएगा उसको हम लोग बोल देते हैं देशांतर रेखा। अभी सिंपल समझिए, ठीक है, ज्योग्राफी की जब क्लास मेरी करेंगे तो अक्षांश और देशांतर रेखा को और अच्छे तरीके से मैं बताऊंगा। तो अक्षांश का हो जाएगा यहाँ पे जीरो डिग्री से कितना डिग्री तक, यहाँ पे नाइन्टी डिग्री तक हो जाएगा। तो अब देखिए जीरो से नाइन्टी डिग्री हो रहा है, तो अमेरिका की जो यहाँ पे भौगोलिक लोकेशन है कहाँ से शुरू हो रही है, तो सेवन डिग्री से। अब ये रहा सेवन डिग्री, ठीक है, देखिए यहाँ पे इसको लाइन में खींच दे रहा हूँ, यही है स्वेज नहर के आसपास, ये है सेवन डिग्री, और ऊपर ये कहाँ जाएगा, पचासी डिग्री तक जाएगा, ऊपर ये यहाँ तक जाएगा, देखिए पचासी डिग्री तक। तो एग्जाम में प्रश्न आ जाता है कि अमेरिका की अक्षांशीय स्थिति डैश डैश है, कितने कितने के बीच है, तो सात डिग्री से, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, अक्षांशीय स्थिति अमेरिका का है सात डिग्री से लेके यहाँ पे पचासी डिग्री क्या हो जाएगा, नॉर्थ, क्या हो जाएगा, नॉर्थ, उत्तरी हेमिस्फीयर में। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे देशांतर रेखा की। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं एक लाइन यहाँ पे है, यही है, ठीक है, अमेरिका का, ये अलास्का का क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा अलास्का का क्षेत्र है ये। यहाँ से शुरू होके लगभग लगभग ये ग्रीनलैंड के आसपास यहाँ पे ख़त्म होता है। तो ये हो गया देशांतर। अब ये कितना से कितना के बीच होगा आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा।
तो ये हो जाएगा यहाँ पे 35 डिग्री। 35 डिग्री से लेके यहाँ का जो एंगल बन जाएगा लगभग 170 डिग्री के आसपास। अब देखिए एक जो लाइन खींचा गया है, इस लाइन को इधर वाले जो क्षेत्र को बोला जाता है पूर्वी गोलार्ध, क्या ईस्टर्न हेमिस्फेयर, और इधर वाले लाइन को बोला जाता है इधर, ठीक है, यहाँ पे पूरा पूरा इसको बोला जाता है वेस्टर्न हेमिस्फेयर, माने पश्चिमी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध। तो अमेरिका पूरी तरीके से यहाँ पे देखेंगे तो कहाँ मौजूद है, तो ये मौजूद है, ठीक है, पश्चिमी गोलार्ध में। अब इस पश्चिमी गोलार्ध में जब मौजूद है तो यहाँ पे हम लोग लाइन खींच खींच क्या सकते हैं, इसका जो देशांतरीय जो स्थिति होगा कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे 35 डिग्री से लेके कहाँ तक 170 डिग्री। यहाँ पे अब क्या लगा देंगे हम लोग, आप खुद लोग आप लोग रिप्लाई करिए, ईस्ट क्या लगा देंगे, ईस्ट, सॉरी ईस्ट के नहीं होगा, यहाँ पे वेस्ट होगा, क्योंकि ये कहाँ है, पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। अब कुछ और हम लोग बात करें यहाँ पे, तो देखिए इसके उत्तर पश्चिम में ये जो इलाका है इधर ही अलास्का का क्षेत्र है। उत्तर पूर्व में इधर आएंगे यहाँ पे तो एक यहाँ पे सी मिल जाएगा, लेब्राडोर सी जिसको बोला जाता है, लेब्राडोर सी। दक्षिण में यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इंडिकेट किया है, यहाँ पे क्या मिल जाएगा, पनामा नहर मिल जाएगा। पूरब में पूरा पूरा नॉर्थ अटलांटिक ओशियन है और इसके पश्चिम में जस्ट यहाँ पे नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है, प्रशांत महासागर है। और नीचे आएंगे आपको तो क्या मिल जाएगा, इधर साउथ अफ्रीका यहाँ पे मिल जाएगा। तो पूरा पूरा आप लोग माइंड मैपिंग क्या करिए, करते रहिए, बिल्कुल यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। इस प्रकार आप देखेंगे तो पनामा नहर यहाँ पे जो है, ये पनामा नहर उत्तरी अमेरिका को दक्षिणी अमेरिका से क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है, अलग कर रहा है। उसी प्रकार यहाँ पे जस्ट आप देखेंगे जी, ये जो लाइन है यहाँ पे एक स्ट्रेट है जिसको बोलते हैं बेरिंग स्ट्रेट। क्या नाम है यहाँ पे, बेरिंग स्ट्रेट, बेरिंग जल संधि इसको बोला जाता है। जल संधि मैंने बताया था आप लोगों को कि जो दो, ठीक है, यहाँ पे नदी मार्ग को समुद्री मार्ग को क्या करती है, जोड़ती है, और यहाँ पे दो स्थलीय मार्गों को अलग करती है। तो ये वाला जो इलाका है, ठीक है, ये हो जाएगा यहाँ पे रूस का क्षेत्र हो जाएगा। इसीलिए यह क्या कर रहा है, ध्यान से आप लोग देखिए। तो पनामा नहर इस महाद्वीप को दक्षिण अफ्रीका से तथा बेरिंग जल संधि एशिया महाद्वीप से क्या करता है, पृथक करता है। ये है बेरिंग जल संधि, एशिया को अमेरिका से क्या कर रहा है, पृथक कर रहा है। और यहाँ पे दूसरी चीज़ कि अगर आप इसकी अवस्थिति की देखिए, यहाँ पे लगभग लगभग इसकी स्ट्रक्चर की बात करें कुछ इस टाइप का, ठीक है, देखिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार का यहाँ पे बन रहा है। तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की मुख्य आकृति लगभग लगभग आपको क्या दिख रहा है, आयताकार दिख रहा है। लंबाई अधिक है, चौड़ाई क्या है इसकी कम है। तो कितने बार इसका आकार पूछ लिया जाता है, इसका आकार कैसा होगा, तो इसका आकार हो जाएगा आयताकार। कैसा हो जाएगा, आयताकार, ठीक है। आप लोग यहाँ पे नोट डाउन करते चले सारा चीज़।
इसके अलावा देखिए नेक्स्ट है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको ये भी थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से एशिया और अफ्रीका के बाद तीसरा सबसे बड़ा जो महाद्वीप है वही क्या है, अमेरिका है। तो नंबर वन यहाँ पे कौन सा सबसे बड़ा महाद्वीप होगा, एशिया। दूसरा यहाँ पे हो जाएगा अफ्रीका, और आज हम लोग तीसरा जो महाद्वीप की बात कर रहे हैं ये हो जाएगा नॉर्थ अमेरिका। ठीक है, और जैसे आपको पता भी होगा कि हमारे पूरे पृथ्वी में लगभग सेवेंटी प्रतिशत भाग जल है, तीस प्रतिशत भाग ही स्थलखंड है, और इस तीस प्रतिशत भागों में, ठीक है, अगर इस तीस प्रतिशत को आप अगर हंड्रेड परसेंट परसेंट यहाँ पे मान लीजिए, माने स्थलखंड का हंड्रेड परसेंट भाग में पूरा का पूरा जो सिर्फ और सिर्फ NORth AMERICA जो कवर कर रहा है, इसका जो एरिया है पूरा के पूरे स्थल खंडों का अगर आप लोग देखेंगे तो लगभग सोलह पॉइंट फोर प्रतिशत, कितना है, सोलह पॉइंट फोर प्रतिशत भाग पे ये कवर कर रहा है। तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। दूसरा बात हम लोग करते हैं यहाँ पे कि इसका तीन चौथाई देखिए क्षेत्र, सबसे बड़ा जो एरिया है यहाँ पे आपको दिखाई देगा ऊपर कनाडा। नेक्स्ट मैप में मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहीं से आप लाइन खींच देंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला इलाका क्या है, कनाडा है। ये वाला इलाका यूएसए, इधर है मैक्सिको, इधर छोटे छोटे यहाँ पे लैटिन अमेरिका के देश हैं। यहाँ पे पूरा पूरा द्वीपों का समूह है जिसको कैरेबियाई द्वीप समूह भी बोला जाता है। अब यही यहाँ बताने की कोशिश की जा रही है कि इसका तीन चौथाई क्षेत्र अगर देखा जाए तो कनाडा और यूएसए को यहाँ पे अगर मिला दिया जाए तो कितना चौथाई, तो तीन चौथाई क्षेत्र ये खुद कवर कर लेता है। और महज जो एक चौथाई जो क्षेत्र बचेगा मैक्सिको हो जाएगा, ये वाला इलाका हो जाएगा पूरा, और यहाँ पे ग्रीनलैंड भी है, इनको मिला दिया जाए तो यहाँ पे एक चौथाई वाला वाला भाग ही हो जाएगा। तो यहाँ पे होगा, यहाँ पे अलास्का आपको मिल जाएगा देखने के लिए, अलास्का, ये Alaska United State of America का पार्ट है। अभी मैं इस पे आ रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोग ठीक है पेशेंस रखें। अब देखिए जस्ट इसके उत्तर में इधर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, इसके उत्तर में आपको उत्तरी ध्रुव महासागर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ ठंडे और वीरान द्वीपों की श्रृंखला, देखिए यहाँ पे छोटे मोटे छोटे मोटे नेक्स्ट मैप में आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, बहुत सारे यहाँ पे देखिए छोटे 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 यहाँ पे द्वीपों का क्या है यहाँ पे समूह है। इसी में ग्रीनलैंड भी है जो कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप के रूप में यहाँ पे मौजूद है। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ग्रीनलैंड क्या है, ग्रीनलैंड। तो इसे भी आप लोग ठीक है कंसीडर आप लोग करते रहिएगा। तो यही है, देखिए ये मतलब जो मैप आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है, ये है द्वीपों का समूह, बिल्कुल देखिए टूट गया है, अलग अलग छोटा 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 द्वीप है यहाँ पे।
और यहीं से यहाँ पे जो बना हुआ है, क्या बना है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप यहाँ पे ग्रीनलैंड भी यहाँ पे बना है। अब देखिए यहाँ पे लगभग टोटल जो कंट्री है, अगर हम लोग टोटल देश की यहाँ पे बात करें, यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका की, तो सिर्फ कंट्री, ध्यान रखिए मैं टेरिटरी की बात नहीं कर रहा हूँ, तो 29 देश यहाँ पे मौजूद हैं। और पूरे के पूरे इस एरिया को, ये जो 29 के 29 जो भी देश है, इसको कुछ यहाँ पे बांटा गया है। और बांटने का आधार क्या है, तो राजनैतिक दृष्टि से इसको क्या कर दिया गया है, तीन खंडों में बांट दिया गया है। पहला ये जो क्षेत्र है देख रहे हैं, यूएसए से लेकर पूरा जो ये इलाका है, इसको बोल दिया गया है एंग्लो अमेरिका। क्या बोल दिया गया है, एंग्लो अमेरिका। अभी आप खुद बताइए कि एंग्लो अमेरिका क्यों बोला गया है, क्योंकि यहाँ पे आने वाले जो लोग थे अधिकतर लोग ब्रिटेन अर्थात अंग्रेज के लोग थे और साथ में प्लस यूरोपीय लोग थे। तो कुल मिला के समझिएगा कि जहाँ पे यूरोपीय लोग बस गए, जहाँ अंग्रेज भी शामिल हो, वैसे जगहों को एंग्लो अमेरिका बोला गया। भारत में भी अगर देखेंगे तो एंग्लो क्या है, यहाँ पे एंग्लो इंडियन लोग मौजूद हैं, जो कहीं न कहीं देखेंगे भारत जब गुलाम बना हुआ था तो उस समय जो भी भारत की जो महिलाएं या फिर जो भी यहाँ पुरुष हो गया, उनके जो बच्चे या यहीं पे रह गए, माने ब्रिटेन वालों का यहीं पे रह गए, जो कि अभी वर्तमान में मौजूद है, उनका स्किन कलर देखेंगे आप बिल्कुल ठीक है ना, वाइट वाइट आपको दिखाई देगा। वैसे लोगों को यहाँ पे एंग्लो इंडियन बोला गया। अब ज़रूरी नहीं है कि वाइट वाइट यहाँ पे रहेगा ही रहेगा, श्वेत कोई ज़रूरी यहाँ पे नहीं है, लेकिन जो भी है अर्थात उनके जो लोग हैं यहाँ पे जो पूरी तरीके से भारतीय मूल के हो गए, तो इससे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। क्या है एंग्लो अमेरिका। दूसरा जो पार्ट है ये वाला जो है यहाँ पे पूरा का पूरा देखिए, ये मेक्सिको से लेके लैटिन अमेरिका तक के देशों को बोल दिया गया मध्य अमेरिका। ध्यान रखिएगा मध्य अमेरिका। और तीसरा जो एरिया है यहाँ पे, ये जो है यहाँ पे कैरिबियाई द्वीपों का समूह, देखिएगा यहीं पे, ठीक है, जमैका है। उसैन बोल्ट का आप लोगों ने नाम सुना होगा, ठीक है, कितने सारे ओलंपिक का महारथी आदमी, सबसे दुनिया का तेज धावक, तो यही है उसैन बोल्ट, समझ रहे हैं ना, ये यहीं पे रहता है वो। ये पूरा पूरा ये जो इलाका है इसको बोल दिया गया वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज, या इसका एक और नाम है, इसको कैरिबियाई द्वीप समूह भी बोला जाता है, कैरिबियाई द्वीप समूह, कोई भी नाम यहाँ पे दे सकता है, कैरि-, कैरिबियाई द्वीप समूह, ठीक है, या फिर इसको पश्चिमी द्वीप समूह भी बोला जाता है, ध्यान रखिएगा, पश्चिमी द्वीप समूह इसे बोला जाता है। अब आइए हम लोग आगे हम लोग बात करते हैं। मैंने बताया था आपको यहाँ पे यूएसए और इसको, ठीक है, कनाडा को मिला देंगे तो ये एंग्लो अमेरिका हो जाएगा। मेक्सिको से लेके पूरा का पूरा इधर पनामा नहर तक मिला देंगे तो मध्य अमेरिका यहाँ पे हो जाएगा। अब समझ रहे हैं ना, अब इसके जस्ट दक्षिण में यहाँ पे स्कूल क्या शुरू हो जाएगा, साउथ अमेरिका शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या हो गया, वेस्ट इंडीज या कैरेबियाई द्वीप समूहों का यहाँ पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। ठीक है, कह रहा है कि मैक्सिको एवं दक्षिण अमेरिका के मध्य में स्थित देशों को राजनैतिक एवं सांस्कृतिक आधार पर यही है मध्य अमेरिका के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। अब देखिए आपको पूरा का पूरा अगर इस अमेरिका के क्षेत्रों को आपको दिखाई दे रहा होगा तो इसमें कोई भी ऐसा लैंड लॉक जो कंट्री होता है वो मौजूद नहीं है। हर एक देश की जो सीमाएं हैं या तो आपको इधर प्रशांत महासागर की तरफ दिखाई देगा या फिर इधर अटलांटिक महासागर की तरफ दिखाई देगा। तो इसमें एक प्रश्न बन जाता है कि विश्व में ऐसा कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसका एक भी कंट्री स्थलरुद्ध यहाँ पे, ठीक है, देश नहीं है। उस कॉन्टिनेंटल का नाम है उत्तरी अमेरिका। ध्यान रखिएगा क्या नाम है, उत्तरी अमेरिका, जहाँ एक भी देश स्थलरुद्ध नहीं है, अर्थात लैंड लॉक्ड नहीं है। जो भी देश देखिए यहाँ पे, ठीक है, हर देश की जो सीमाएं हैं समुद्री रेखाओं से ही पूरी तरीके से घिरी हुई है। अब आइए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग इन्हीं देशों में, सॉरी, इन्हीं क्षेत्रों में स्थित कुछ देशों की और उनकी जो राजधानियां हैं, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अब आइए नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं राज्य और राजधानी के रूप में। तो सबसे पहले कनाडा है। अब इस कनाडा की जो राजधानी है यहीं पे आपको मिल जाएगा, जस्ट देख रहे हैं ना, ये, ये बहुत पांच लेक है, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेक है, आगे मैं बताऊंगा। कनाडा की राजधानी इसको बोलते हैं ओटावा है। कहाँ है? ओटावा। यूएसए की राजधानी देखिए, USA United State of America, संयुक्त राज्य अमेरिका भी इसे, ठीक है, बोला जाता है। इसकी राजधानी कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी में है, जस्ट यहीं पे, यहीं पे अपलेशियन पर्वत है, यहीं पे आपको मिल जाएगा वाशिंगटन डीसी। वाशिंगटन डीसी भी इसको बोला जाता है, वाशिंगटन डीसी बहुत ही फेमस नाम है, जनरली आप लोग न्यूज वगैरह में इसका नाम जरूर आप लोग सुनते होंगे। तो देखिए नाम तो सुनते होंगे, लेकिन जियोग्राफिकल जो लोकेशन है, आप अब मैप की पढ़ाई कर रहे हैं, कौन सा क्षेत्र किस जगह पे स्थित है, ये आपके लिए जानना सबसे इम्पोर्टेंट है। तभी जब जाके न्यूज में रहेगा, अचानक आपके मस्तिष्क में आएगा ओ ओटावा, ठीक है, ये पांच पांच जो झील है, बड़े बड़े झील है, जस्ट उसके ऊपर मौजूद है। जैसे बोलेंगे वाशिंगटन डीसी तो लगना चाहिए कि अमेरिका के पूर्वी तटों पर स्थित, जस्ट अटलांटिक महासागर अपलेशियन पर्वत के आसपास क्या है, स्थित है। तो इस तरह जब आप मेमोराइज करेंगे तभी जाके मैप को आप लंबे समय से रख पाएंगे। मेक्सिको की राजधानी अगर देखेंगे तो मेक्सिको सिटी यहीं पे क्षेत्र है, इसकी राजधानी है मेक्सिको सिटी। अब यहाँ पे देखिए जो छोटे-छोटे जो ये कुछ लैटिन अमेरिका देश हैं, इनका नाम आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा। और यकीन में बर, ब, यकीन से मैं ठीक है कह सकता हूँ कि जनरली देखिए इसका नाम पूछ लिया जाता है। बड़े-बड़े देश ठीक है जनरली सारा स्टूडेंट देख के जाते हैं, छोटे-छोटे जो है ना ये बहुत परेशान करता है। तो देखिए यहाँ पे जस्ट मेक्सिको के जस्ट नीचे इधर पैसिफिक ओशियन के तरफ, प्रशांत महासागर के तरफ, और ये एक सीमा है इधर कौन सा, अटलांटिक ओशियन के तरफ। तो यहाँ पे पूछ सकता है कि ऐसे अमेरिका के जो कौन-कौन से जो देश हैं जिसकी सीमाएं अटलांटिक ओशियन की तरफ लगी हुई है, और दूसरा पूछ देगा कि अमेरिका के ऐसे कौन-कौन से देश हैं जो यहाँ पे पैसिफिक ओशियन की तरफ जिसकी सीमाएं लगी है। अब कनाडा, यूएसए और मेक्सिको का नाम नहीं देगा, इसका नाम दे देगा छोटे-छोटे, इसीलिए इसका नाम और इसकी जो राजधानी है हमारे लिए जानना इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से देखते चलिए। ये वाला जो इलाका है देख रहे हैं ना, ये क्षेत्र है, इस देश का नाम है, काफ़ी फेमस नाम है, इसका नाम है ग्वाटेमाला। क्या नाम है? ग्वाटेमाला। और इस ग्वाटेमाला की राजधानी है, इसमें सिटी जोड़ लीजिए, ग्वाटेमाला सिटी, बड़ा आसान नाम है, ग्वाटेमाला सिटी। अब जस्ट इसके देखिए पूरा वाला जो एरिया है इधर अटलांटिक ओशियन के तरफ, इधर मैं निकाल के लिख दे रहा हूँ, इसका नाम है बेलीज। क्या नाम है? बेलीज, बेलीज। और इसकी जो राजधानी है वेल मोपान है। क्या राजधानी है इसकी? वेल मोपान, वेल मोपान। दो कंट्री हो गया। अब जस्ट देखिए ये वाला जो छोटा सा इलाका है ये, ठीक है, इसका नाम है एल साल्वाडोर। क्या नाम है इसका? El Salvador, El Salvador, Salvador भी बोला जाता है, एल सल्वाडोर। और इसकी जो राजधानी है, इसकी राजधानी का नाम है सान साल्वाडोर, सान सेल्वाडोर या सल्वाडोर। आप लोग ठीक है आवाज़ से इसे थोड़ा मेकअप कर लीजिएगा। अब यहाँ पे जो है इधर अटलांटिक ओशियन की तरफ यहाँ पे जो देश है, इस देश का नाम है, देखिए जस्ट इधर यहाँ पे लगा हुआ है, ध्यान से आप लोग, अ, देखते चलिए। इसको बोलते हैं हम लोग होंडुरस। क्या बोलते हैं? होंडुरस, होंडुरस, ठीक है, होंडुरस। और ये होंडुरस की जो राजधानी है, ध्यान रखिएगा, होंडुरस की जो राजधानी है।
टेलुसिगाल्पा, टेलुसिगाल्पा, सिगाल्पा, ठीक है, टेलुसिगाल्पा। तो ये क्या हो गया, ये बीच में, ठीक है, अब दिखाई दे रहा है आप लोगों को बड़ा सा एरिया वाला है यहाँ पे, इसका नाम क्या है, होंडुरस। अब यहाँ पे देखिए, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे सबसे बड़ा, इधर आप देख पा रहे हैं ना, यहाँ पे इन क्षेत्रों में सबसे बड़ा जो कंट्री है, बहुत ही फेमस नाम है इसका, आपको आइडिया होना चाहिए, इसको बोला जाता है निकारगुआ, निकारगुआ। और निकारगुआ की जो राजधानी है, ऐसे कर लीजिए, निकारगुआ, मरबोगुआ, तो मानागुआ इसकी जो राजधानी है मानागुआ, ध्यान रखिएगा, मानागुआ। और जस्ट ये वाला जो इलाका है, देखिए यहाँ पे ये जो इलाका है इसको बोला जाता है कोस्टारिका। क्या बोला जाता है, कोस्टारिका। बहुत ध्यान से देखते चलिए, कोस्टारिका। और इस कोस्टारिका की जो राजधानी है, क्या राजधानी है इसकी, तो सैन जोस, सैन जोस। और सबसे इम्पोर्टेंट इन क्षेत्रों में आए दिन न्यूज में रहता है पनामा नहर। यही जो इलाका है देख पा रहे हैं ना, ये इसको बोला गया, इधर मैं ऊपर मेंशन कर देता हूँ, पनामा नहर। क्या है, पनामा नहर। उसकी राजधानी है क्या है, तो पनामा सिटी में लगा रहा हूँ, पनामा सिटी। उम्मीद ही है आप लोगों को कितना क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट जो पोर्शन बच रहा है हमारा, इधर कैरेबियाई जो द्वीप हैं इसके राज्य और राजधानी। तो सबसे पहले आप इसको समराइज कर लीजिए। कनाडा की राजधानी कहाँ है, ओटावा। यूएसए की राजधानी कहाँ है, वाशिंगटन डीसी। मेक्सिको की राजधानी कहाँ है, मेक्सिको सिटी। उसके बाद से इधर आ जाएगा ग्वाटेमाला, पैसिफिक ओशियन की तरफ, इसकी राजधानी है ग्वाटेमाला सिटी। पैसिफिक ओशियन की तरफ नीचे आएगा सेल्वाडोर, एल सेल्वाडोर, इसकी राजधानी है सैन सेल्वाडोर। उसके बाद से यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, निकारगुआ, इसकी राजधानी है मानगुआ। उसके बाद यहाँ पे है कोस्टारिका, इसकी राजधानी है सैन जोस। और दूसरा यहाँ पे पनामा सिटी, क्या है, पनामा सिटी, इसकी राजधानी कहाँ है, पनामा नहर। तो इसमें से दे, देख पा रहे हैं ना यहाँ पे, यहाँ पे होंडुरस, निकारगुआ और यहाँ पे सॉरी होंडुरस नहीं होगा, ये निकारगुआ होगा, कोस्टारिका होगा और तीसरा पनामा नहर। ये तीनों ऐसे क्षेत्र हैं जो अटलांटिक ओशियन से भी सीमा साझा कर रहा है और पैसिफिक ओशियन से भी सीमा को ये बना रहा है। तो ऐसे ही प्रश्न देखिए पूछा जाता है, यहाँ बार बार मैं इसीलिए रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप लोग इसको मेमोराइज कर पाएँ। अब नेक्स्ट बात हम लोग करते हैं यहाँ पे कैरेबियाई द्वीप समूहों का। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा इसका जो द्वीप समूह है इसको बोला गया यही है क्यूबा। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है क्यूबा। क्या नाम है? क्यूबा। क्यूबा की जो राजधानी है बहुत फेमस नाम हवाना, ये भी न्यूज़ में रहता ही रहता है। क्यूबा की कहानी आप लोग पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब यहाँ पे देखिए दो क्षेत्र है। अब इस दो क्षेत्र में जो दोनों का अलग अलग नाम है, ध्यान रखिएगा। पहला है ये वहाँ पे हैती। हैती क्या नाम है? हैती। हैती की राजधानी है Port of Prince, Port of Prince. और ये जो आपको छोटा सा दिखाई दे रहा है इस साइड, इसका नाम है डोमिनियन, ठीक है, डोमिनियन रिपब्लिक, डोमिनियन रिपब्लिक। और इसकी जो राजधानी है सेंटो डोमिंगो है, सेंटो, ठीक है, सेंटो डोमिंगो, सेंटो डोमिंगो, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये जो छोटा सा आपको दिखाई दे रहा है बहुत ही फेमस नाम है, यही है, ठीक है, जमैका। क्या नाम है? जमैका, ठीक है, जहाँ का उसैन बोल्ट है। तो जमैका की जो राजधानी है वो हो जाएगा किंगस्टन, किंग्सटन। अब यहाँ पे कुछ और भी छोटे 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 यहाँ पे द्वीपों का समूह टाइप का यहाँ पे मौजूद है। इधर आपको मिल जाएगा बहमास। क्या मिल जाएगा इधर? ठीक है, बहमास। इधर मैं लिख दे रहा हूँ, छोटा छोटा है यहीं पे, बहामास। बहामास की राजधानी कहाँ हो जाएगा? तो नसाउ। कहाँ हो जाएगा? नसाउ। इसके अलावा इन्हीं क्षेत्रों में मिल जाएगा बरमूडा ट्रिंगल। ध्यान से देखते चलिए, यहीं पे, ठीक है, जो कितना नाव एरोप्लेन यहाँ पे गुम हो चुका है, ये वाला इलाका को बोला जाता है बरमूडा, ठीक है, बरमूडा, ठीक है। बरमूडा की राजधानी कहाँ है? इसकी राजधानी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, हैमिल्टन। क्या राजधानी है? हैमिल्टन। अब उसके बाद इधर नीचे आएंगे, इधर ये जो ये जो इलाका है इधर इधर, ठीक है, इसको मार्क कर लीजिएगा, इसे इतना ज़्यादा नहीं सोचना है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा ट्रिनाड एवं टोबैको, ट्रिनाड एवं टोबैको, ट्रिनाड एवं टोबैको। ट्रिनाड एवं टोबैको की राजधानी कहाँ है? तो Port of Spain, Port of Spain. आवाज़ को आप लोग सुनते रहिए, पोर्ट ऑफ स्पेन।
तो और भी छोटे छोटे कंट्री मौजूद है, लेकिन क्योंकि वो न्यूज़ में भी नहीं रहता है और इतना इम्पोर्टेंट भी नहीं है। इधर आपको मिल जाएगा हवाई द्वीप, ठीक है, जिस पे अमेरिका का यहाँ पे कंट्रोल होता है, काफ़ी एक टूरिज्म प्लेस है। तो इतना आप लोग क्लियर कर लीजिए। अब यहाँ पे जो सबसे बड़े द्वीप की हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे, जिसको ग्रीनलैंड बोला गया, इस बार बीपीएससी में इसी प्रश्न को पूछा गया था कि ग्रीनलैंड किसके अंडर कंट्रोल में है। तो यहाँ पे ये डेनमार्क के अंडर कंट्रोल में है। किसके अंडर कंट्रोल में है? डेनमार्क के अंडर कंट्रोल में है। और ये ग्रीनलैंड ध्यान रखिएगा विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, largest Iceland, largest island in world, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। सोलह सौ अस्सी ईस्वी में इसके पीछे भी कुछ कहानी है कि इसको सोलह सौ अस्सी ईस्वी में डेनमार्क, डेनमार्क पता है ना यूरोप में है, तो यूरोप ने इस पर अधिकार कर लिया। तभी से यह देखिए राजनीतिक भौगोलिक रूप से उत्तरी अमेरिका का भाग है और इसका लगभग पचासी प्रतिशत भाग जो है, ये जो इलाका है पूरा का पूरा ये बर्फ से क्या हुआ है, ढका हुआ है। तो सोलह सौ अस्सी में ध्यान रखिएगा डेनमार्क ने इस पर क्या कर लिया, अधिकार कर लिया। तभी से यह राजनैतिक रूप से यूरोप कहाँ है, राजनैतिक रूप से इस पर कंट्रोल किसका है, यूरोप का। लेकिन भौतिक रूप से जियोग्राफिकल लोकेशन की दृष्टि से कहाँ शामिल है, तो हो जाएगा अमेरिका में। तो पूछ लेगा यहाँ पे कि विश्व में कौन सा ऐसा आइसलैंड है जिसका कंट्रोल राजनैतिक दृष्टिकोण से यूरोप का है लेकिन भौगोलिक दृष्टिकोण से उत्तरी अमेरिका का है। वैसा एक ही देश है जिसका नाम है ग्रीनलैंड। ध्यान रखिएगा ग्रीनलैंड। अब यहाँ पे देखिए कितने बार पूछ लिया जाता है कि इसमें जितने भी कंट्री है, कंट्रियों को दे के यहाँ पे ठीक है अरेंज करने के लिए दे दिया जाता है। तो सबसे बड़ा जो कंट्री उत्तरी अमेरिका में कौन हो जाएगा, Canada number one. Number two में यहाँ पे हो जाएगा USA, United State of America, और नंबर थ्री में दे देगा यहाँ पे, ठीक है, मेक्सिको हो जाएगा। और नंबर फोर में देखिए यहाँ पे नीचे ये जो बड़ा इलाका आपको दिखाई दे रहा है निकारगुआ, क्या है, निकारगुआ। उसके बाद से यहाँ पे मिल जाएगा आपको क्यूबा, क्यूबा। तो ये चार पांच जो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो भी एरिया दिया गया है इसे आप मेमोराइज जरूर कीजिएगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज का इतना ही प्रैक्टिस कंप्लीट होता है। ठीक है, कल हम लोग बात करेंगे अब जो भी इसकी भौतिक अवस्थिति है, पर्वत, पठार, इसके अलावा जो भी मरुस्थल है, उन सबको हम लोग कल कंप्लीट करेंगे। तो इसी तरीके से देखिए बार बार आप जब कंप्लीट करते चलेंगे ना तो मेरी स्ट्रेटजी को समझिए आप पढ़ाने का। अभी मैं ऐसा इसीलिए बच्चों टाइप के करा रहा हूँ ताकि आप इन देशों के नामों से क्या हो जाए, परिचित हो जाए। जब इनसे परिचित आप हो जाएंगे तो जब मैं जितना भी खाड़ी है, स्ट्रेट है, माउंटेन है, रिवर है, बोलूँगा कि ये जो मिसिसिपी रिवर है यहाँ से निकली हुई है, तुरंत आपको आइडिया लग जाएगा। बोलूँगा रियो डी जेनेरियो यहाँ पे, ठीक है, अब अमेरिका के पश्चिमी भागों से निकलती है। तो आपको जस्ट यहाँ पे मतलब आप उस समय बिल्कुल आप रिकॉल करने की स्थिति में रहेंगे। तो धीरे धीरे मेरे साथ बने रहिए और एक भी क्लास मत छोड़िए। यकीन मानिए जितना भी सिलेबस, ठीक है, मैंने यहाँ पे आपको दिया है, एक एक करके कंप्लीट करूँगा और सिर्फ और सिर्फ उत्तरी अमेरिका नहीं बल्कि इसी पैटर्न पे पूरा का पूरा विश्व का, उसमें इंक्लूड भारत भी रहेगा, इसी तरीके से यहाँ पे कंप्लीट की जाएगी। समय तो लगेगा, समय देना पड़ेगा आपको, लेकिन एक बार अगर इसे आप कर लिए तो यकीन मानिए कि आप किसी भी एग्जाम में जाइए, आप बिल्कुल ही प्रश्न को हल करने की स्थिति में रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, लेक्चर पसंद आ रहा है तो इसे आप अधिक से अधिक, ठीक है, शेयर करते रहें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।